नमस्कार, मैं हूँ दीपिका शर्मा और आप देख रहे हैं crime Tak. पिछले 19 दिनों में हमने ये देखा कि कैसे गैंगस्टर्स दिल्ली में अपनी मनमानी कर रहे हैं, एकदम बेखौफ हैं, वो फिर चाहे तिहाड़ जेल में हों, चाहे दुबई में बैठे हों, चाहे कनाडा में बैठे हों। तिहाड़ में पहले प्रिंस तेवतिया का कत्ल हुआ जो कि एक खुद गैंगस्टर था, फिर हाल ही में अब TILLU TAJPURIA का कत्ल हुआ जो कि खुद एक गैंगस्टर है। तो कहीं ना कहीं ये गैंगस्टर्स, चाहे वो किसी भी जेल में हो या जेल में ना हो, वो जेल में जो कैदी हैं उनकी मदद कर रहे हो या कुछ भी कर रहे हो, लेकिन उन्हें खौफ किसी का भी नहीं है। कत्ल करने के बाद सोशल मीडिया पर पोस्ट डाल रहे हैं कि हमने ये कत्ल किया है और उस चीज़ को वो कबूल कर रहे हैं कि इस कत्ल के पीछे की वजह ये थी कि वो आपसी रंजिश में रिवेंज लेना चाहते थे, बदला लेना चाहते थे, इसलिए उन्होंने किया। तो ये साफ सीधी बात है कि उन्हें किसी पुलिस का, किसी भी एक यूँ कहें कि एक कानून जो होता है उसकी कोई परवाह नहीं है, वो एकदम बेखौफ है और अपना काम वो अपने हिसाब से कर रहे हैं। जो कहते हैं ना कानून हाथ में ले लेना, तो उन्होंने शायद सच में इस कहावत को सच कर दिया है और अपने हाथ पे सारी चीज़ें ले ली हैं। अब ये जो गैंग हैं ये दिल्ली के आसपास की जगहों में और दिल्ली में सक्रिय हैं, बहुत ज़्यादा एक्टिव है, वहीं से ऑपरेट कर रहे हैं। जेल के अंदर जितने भी जो कैदी, जो गैंगस्टर मौजूद हैं वो वहीं से क्राइम सिंडिकेट कर रहे हैं और जो बाहर जो उनके पार्टनर्स हैं, सहयोगी हैं, उस गैंग का जो हिस्सा है वो उन्हें मदद पहुंचाते हैं। उनके एक इशारों पर उन गैंगस्टर्स के लिए मदद पहुंच जाती है और जेल में फ़ोन यूज़ करना, वीडियो कॉल्स करना, वीडियो कॉल के ज़रिए इंटरव्यूज़ देना, ये एक यूँ कहें कि नए भारत में ऐसा दिखने को मिल रहा है कि गैंगस्टर्स इतने एडवांस हो गए कि उन्हें स्क्रीन पर आने का मौका मिल रहा है। वो उनके इंटरव्यूज़ लगातार चल रहे हैं। LAWRENCE BISHNOI का इंटरव्यू चला था, तो उस मामले में उन्हें किसी भी चीज़ का खौफ नहीं है और वो क्राइम को एक अलग ही एंगल पर लेकर चल गए। इनमें से कई सारे ऐसे गैंग हैं जिनके बारे में हम आपको बताएंगे। अब ऐसे दो गैंग, एक जो गैंग है उसमें कई सारे गैंग हैं जो दूसरे गैंग के खिलाफ है। तो पहला है LAWRENCE BISHNOI गैंग, काला जठेड़ी गैंग, जितेंद्र गोगी का गैंग, आनंद पाल गैंग, गुर्जर का गैंग, जिनके खिलाफ में, जिनके ऑपोजिट में है Bambiha gang, Neeraj Bawana gang, Tillu Tajpuriya gang, Sandeep Dhillon gang, Kaushal Jat gang. इन दो गैंग के बीच बहुत ज़्यादा आपसी रंजिश चल रही है, जिसके, जिसमें TILLU TAJPURIA की भी हत्या कर दी गई क्योंकि उसने जितेंद्र गोगी की हत्या करी थी। तो ये एक साफ सीधी बात है कि वो रिवेंज लिया गया। दिल्ली में ऐसे दस गैंग, ये ऐसे दस गैंग हैं जो आमने सामने हैं और अपना बदला लेने के लिए ये कुछ भी कर सकते हैं। एनआईए का जो फोकस है वो इन दस गैंग पर बहुत ज़्यादा है, क्योंकि दिल्ली में ये इतना फैल चुका है। दिल्ली ही क्यों, उनके आसपास के इलाके हरियाणा और उससे आगे भी पंजाब, हिमाचल, राजस्थान, ये कई जगहों पर फैला हुआ है। वहीं अब ख़ास बात इसमें ये है कि जितने भी ये गैंगस्टर्स हैं, जो ये गैंग ऑपरेट कर रहे हैं, वो फ़िलहाल जेल में मौजूद हैं। तो सोचिए, जेल में मौजूद होने के बाद भी इस गैंग को ऑपरेट किया जा रहा है और एनआईए ने इनके खिलाफ केस भी दर्ज कर दिया है। और जो ये गैंगस्टर्स हैं उनसे कहीं ना कहीं लोग इतने ज़्यादा त्रस्त हैं कि वो बस किसी भी हालत में चाहते हैं कि इन गैंगस्टर्स का खात्मा हो, क्योंकि आज के समय में, आज के टाइम में आप किसी के नाम से फिरौती कर रहे हैं, आप किसी के नाम से लूटपाट कर रहे हैं, किसी के नाम से कत्ल कर रहे हैं, तो थोड़ा अजीब लगता है कि एक नए भारत में अब तक भी वो चीज़ चली आ रही है कि आप एक गुंडा राज चला आ रहा है कि गैंग है और उसका एक मास्टरमाइंड भी है, वो धमकी दे रहा है खुले में सोशल मीडिया पर, इस तमाम चीज़ें चल रही हैं। तो ये कहीं ना कहीं बहुत ही एक गहन विचार करने वाली बात है। अब बात करेंगे कुछ कुछ ऐसे गैंगस्टर्स की जो टिल्लू TILLU TAJPURIA, जिसकी हाल ही में कल उसका कत्ल कर दिया गया, उसने 24 सितंबर 2021 को रोहिणी कोर्ट में जितेंद्र गोगी की हत्या की थी और जिसके तहत उसने कई दो शूटर्स भेजे थे वहाँ पर जो एनकाउंटर में वहीं मारे गए, लेकिन वो एक आपसी रंजिश की वजह से उन्होंने ऐसा किया। और ये पहले से इनका बीच में गैंग वॉर चलता आ रहा है, जिसके बाद अब TILLU TAJPURIA की उसके दूसरे गैंग ने उसका कत्ल कर दिया। तो ये एक रिवेंज का तरीका था उनका कि उसने जितेंद्र गोगी को मारा है तो टिल्लू भी ऐसे ही मारा जाएगा। इसके बाद जितेंद्र गोगी जिसकी हत्या की गई थी उसको कोर्ट में मारा गया था, उसके ऊपर पंद्रह से वो कम से कम पंद्रह से ज़्यादा, ये तो सिर्फ एक महज एक नंबर है, इससे कई ज़्यादा ज़्यादा वो वारदात कर चुका है। उसने अपने यूँ कहें क्राइम के करियर की शुरुआत कार चुराने से की थी। कार चुराने के बाद अब वो कत्ल, हत्या, चोरी, ये सब में यूँ कहें कि एक नंबर का खिलाड़ी बन चुका था, लेकिन फिर भी वो मारा ही गया। जो टिल्लू के दो शूटर्स भेजे गए थे उसने मारा। दूसरा हम बात करेंगे तीसरा नीरज बवाना की, जिसमें जिसका असली नाम है नीरज बवानिया, जो कि बवाना का रहने वाला है। अच्छा, ये भी एक बहुत ही इंटरेस्टिंग बात है कि जितने भी ये गैंगस्टर्स हैं ये अपने नाम के आगे अपने गांव का नाम जोड़ लेते हैं। उन्हें लगता है बहुत शान वाली बात है कि जैसे नीरज बवाना का रहने वाला है तो उसने अपने नाम के आगे नीरज बवानिया कर लिया। अब काला जठेड़ी है, उसने अपने गांव का नाम जठेड़ी लगा लिया। तो कहीं ना कहीं ये लोग अपने गांव के नाम को अपने नाम से जोड़ लेते हैं और शायद उससे उनका बल या ताकत और मजबूत हो जाती है। अब नीरज बवानिया जो है वो आउटर दिल्ली में गैंग चलाता है अपने, जहाँ पे उसके गैंग काफ़ी सक्रिय हैं और 16 साल पहले ये इस क्राइम के इसने क्राइम करना शुरू किया था। हत्या, लूट, जान से मार देने की धमकी, जान से मार देना, ये सब काम उसने किए। फिलहाल वो तिहाड़ जेल में है और जेल से ही अपना गैंग चला रहा है। नीरज के जो प्यादे हैं या यूँ कहें, वो उसके एक इशारे पर, चाहे कोई जेल में हो, जेल से बाहर हो, देश से बाहर हो, उसको मार गिराते हैं या फिरौती करनी हो तो कर लेते हैं। तो नीरज के प्यादे एकदम सेट है, नीरज का गैंग पूरा एक सेट है जो कि ये जेल से बैठकर, तिहाड़ में बैठकर भी, बैठकर ही अपना गैंग चला रहा है। चौथा हम बात करेंगे गैंगस्टर काला जठेड़ी की, जो कि जठेड़ी का रहने वाला है। इसके अंडर में आता है हरियाणा, पंजाब, दिल्ली और मुंबई। ये इन जगहों को ऑपरेट करता है। ये सात लाख का इनामी फ़िलहाल तो पुलिस की गिरफ्त में है। इसकी जो ख्वाहिश थी, जिस वजह से ये इस इंडस्ट्री में आया, क्राइम की जो फील्ड है उसमें आया, वो ऐसे इनके लिए तो ये फील्ड ही हुई क्योंकि ये भी उनके लिए एक प्रोफेशन हुआ कि उन्हें लोगों को मारना है, लोगों को धमकाना है, डराना है, तो कहीं ना कहीं उनके लिए एक प्रोफेशन ही है। तो वो उसे अपने ख्वाहिशें उसकी इतनी ज़्यादा थी कि वो अपने माता पिता से जब पैसे मांगता था, काला जठेड़ी की हम बात कर रहे हैं, पैसे मांगता था तो उसके माता पिता के पास इतने पैसे नहीं होते थे कि उसकी ख्वाहिशें पूरी की जाए। बस यही ख्वाहिश से क्राइम पनप गया। उसने बाहर निकलकर पैसों की तलाश की, पैसों की तलाश उसे मिली तो वहाँ मिली, उसने फ़ोन चुराना शुरू किया। फ़ोन चुराकर उसने बेचा, वहाँ से उसे कुछ पैसे मिले। तो सोचिए, फ़ोन चुराने से लेकर जो इंसान अब हत्या कर चुका है, धमकाता है, फिरौती करता है, तो कहीं ना कहीं उसकी करियर की शुरुआत हुई थी मोबाइल चुराने से और वो अब फ़िलहाल जेल में बंद है।